हेलो फ्रेंज, मैं अपने फैमली के साथ कोलकाता गया था और आप देख रहे हैं मेरे कोलकाता ट्रिप का वीडियो और इस पार्ट में आप देखेंगे क्रिस्टिन्स का एक इमपोर्टन पिलगिरमेज सेंटर बैंडल चर्च मेरे प्रीविज वीडियो में आपने देखा कि कैसे हम हावडा से लोकल ट्रेन लेकर बैंडल चर्च पहुँचे तो पूरा एक घंटा और दस मिनिट बाद हम लोग पहुँच गए बैंडल रिल्वे स्टेशन के बाहर ये जो लाइन लगी हुई है ये लाहिरी बाबार आश्रम जाने वालों की भीड है जो यहाँ से अराउंड 5 किलोमेटर दूर दिल्ली रोड के आसपास है तो हमने आटो ले लिया है और ये हमसे चार्च कर रहा है 120 रुपेज 120 रुपीज और हम तीनों ही जा रहे हैं बस तो चलो आगे मिलते है बैंडल जाते उए ये अंडर पास आता है यहां जब भी आओ हर सबीब वाटर लॉगिंग रहता है इससे पहले मैं यहां पर दो बार आ चुगा हूँ तब भी भी यहां पर वाटर लॉगिंग था हमारे आटो वाले ने आटो को बहुत सुन्दर से सजागे रखा हुए यहाँ पर गली-गली होकर ही बैंडिल चर्च के तरफ जाना पड़ता है तो हम लोग पहुंच गए है बैंडिल आमें पता चले है क्या चर्च बंद है लेकिन मेला खुलाए तो हम लोग मेला में जा रहे हैं यहाँ लोगों की भीड देखो लास्ट काइम जब आया था तो पूरा खाली था यह है बैंडिल चर्च का इंटरेंस और यहाँ कृप बना रखा है एक्चुली हम लोग यहाँ फर्स जैनवरी को गए थे और यहाँ क्रिस्मस मूडी चल रहा है हर साल फर्स जैनवरी को चर्च पूरे दिन के लिए बंद रहता है तो आज चर्च बंद है कल खुल जाएगा देखते हैं नेक्स टाइम आ सके तो आ जाएंगे यह पीछे चर्च था और यह साथ से नीचे हुगली नती के तरफ रास्ता जा रहा है जहाँ पे मेला लगा हुआ है मेले में मेरे को एक यूनीक डिश थी कि जिसने मुझे वहां रुकने और टेस्ट करने को मजबूर कर दिया बेसिकली यह चावल के आटे से बना हुआ है और इसको भापेर पीठे कहते है यहाँ पर इस आदमी ने कटोरी लिए उसमें चावल का आटा रखा उसके उपर एक कपड़ा रखा और कटोरी को उल्टा कर दिया बर्तन के छेद वाले ठकन के उपर और उससे निकलने वाले भाप से यह रडी हो गया उसने इसमें खजूर का गुड़ भी डाला बहुत यूनीक टेस्ट था और इसको गर्मा गर्म खाने में ही मज़ा है इसके लावा हम लोगों ने कोलकाते के फेमस फुचका खाए इसे पानी पूरी कहते है दिल्ली में और भी बहुत कुछ टेस्ट किया और घुमे फिरे आप ने से खालो अपने से नहीं आ रहा है कि छोटो भी बहुत कि इसको नहीं देना कि अपर गए अपर गए अपर गए कि अपर गए कि अपर गए यहां मेरे कैमरी की बैटरी कतेम हो गई थी और आगे का मैं शूट नहीं कर पाया यहां पर कुछ समय मेले में बिताने के बाद हम लोग लोकल ट्रेन पकड़कर वापस हाउडा चले गए तो आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताना अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक देना चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ शेयर जरूर करना तो मिलते हैं कोलकाता ट्रिप के अगले व्लो